Hello friends, welcome back in Agri Mantra channel. आज हम डिस्कस करेंगे DDA section officer horticulture के previous paper का solution Part-1। इस पार्ट में अप्रॉक्स 25 क्वेश्चन हम कवर करेंगे और क्वेश्चन के साथ साथ डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पे हमारे जो क्वेश्चन है उसके साथ हमारा टारगेट होगा कि अप्रॉक्स 10 क्वेश्चन हम कवर करें हर क्वेश्चन से, क्योंकि ये जो क्वेश्चन हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और इससे आने वाले एग्जाम्स में भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, इसलिए हम हर क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट मान के उसका डिस्कशन करेंगे और यहाँ पर देखेंगे कि और कौन-कौन से क्वेश्चन एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। उससे पहले आपको बता दें, जो भी लोग नए जुड़ रहे हैं चैनल से तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे क्लिक करिए ताकि आपको Agriculture job notifications की video and agriculture competitive exam की वीडियो टाइम से मिलती रहे। सबसे पहले बात कर लेते हैं एग्जाम पैटर्न की। तो जो एग्जाम पैटर्न आपका रहेगा वो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आपके 120 होंगे। फ्लोरिकल्चर, मेडिसिनल और हॉर्टिकल्चर से 80 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। रीजनिंग से 10 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इंग्लिश से भी आपको 10 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। एप्टीट्यूड सेक्शन से भी आपके 10 क्वेश्चन आएंगे और जनरल अवेयरनेस से आपको 10 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो ये आपके टोटल हो गए 120 और इन्हीं पे आपका क्वेश्चन होगा जो अब 2020 का जो एग्जाम होने वाला है। एग्जाम लेवल जो पिछला वाला एग्जाम था वो इजी टू मॉडरेट था, इस बार चांसेस है कि मॉडरेट लेवल का एग्जाम आपको देखने को मिलेगा, इसलिए थोड़ा सा कंपटीशन हार्ड है। मेहनत अच्छे से करिए, हार्ड वर्क करिए कंसंट्रेशन के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं और यहाँ पर थोड़ा सा कट ऑफ के बारे में जान लेते हैं और यहाँ पे थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आपको दे देता हूँ कि एग्जामिनेशन जो हुआ था पिछली बार वो अठारह नौ मतलब 18 सितंबर से 27 सितंबर के बीच में हुआ था 2017 में, जो पिछला एसओ का एग्जाम हुआ था। और अगर हम बात करेंगे एसओ के एग्जाम की तो वो हुआ था आपका 27 सितंबर 2017 को। टोटल यहाँ पे 59,404 कैंडिडेट अपीयर्ड हुए थे इस एग्जाम में। लगभग 60,000 बच्चों ने ये एग्जाम दिया था, जो कि टोटल वैकेंसी आई थी 655, जिसमें से 101 वैकेंसी थी S O horticulture के लिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा बोल सकते हैं इस बार वैकेंसी कम हुई है, इसलिए कंपटीशन थोड़ा सा बढ़ गया है। तो आपको मेहनत कंटिन्यू करनी होगी और हार्ड वर्क के साथ करनी होगी। अगर हम कट ऑफ की थोड़ी सी बात कर लेते हैं तो कट ऑफ यहाँ पे आप देख पा रहे होगे S O horticulture की 2017 की कट ऑफ है, ऑफिशियल कट ऑफ है। तो यहाँ पर 120 क्वेश्चन में जो कट ऑफ गई थी यूआर की वो गई थी 58.84, एससी की गई थी 46.60, एसटी की जो कट ऑफ थी वो 52.36, ओबीसी की कट ऑफ थी 52.71 और ओएच की 39.78 और एचएच की 22.85 यहाँ पे कट ऑफ गई थी। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा आइडिया ले लिया कि क्या कट ऑफ है और आने वाले एग्जाम में मतलब इस एग्जाम में जो कट ऑफ जाएगी वो ऑब्वियसली इससे ज़्यादा जाएगी, क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसी कम है और कंपटीशन थोड़ा सा बढ़ जाएगा इस बार।
अब चलते हैं, स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चंस। और यहाँ पर बहुत क्वेश्चन ऐसे हैं जो अभी तक मैंने प्लेलिस्ट आपको कराई है S.O. Horticulture की, उसमें कवर हुए हैं और उसमें से हमने यहाँ पे डेटा भी लिया है। तो जानेंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन हमारे डेटा से आए हुए थे इस एग्जाम में। तो यहाँ पर बात करेंगे which style of gardening first the plan is made on paper and then perform in the field. ये हम आपको पढ़ा चुके हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट था। टाइप्स ऑफ गार्डनिंग में हमने ये पढ़ा दिया है, सारा पढ़ाया है। तो यहाँ पर इसका आंसर होगा फॉर्मल गार्डन। तो हम फॉर्मल गार्डन जब बनाते हैं तो प्लान पहले पेपर पे बनाते हैं, उसके बाद उसको फील्ड पे एग्जीक्यूट करते हैं, परफॉर्म करते हैं। इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल हम लेंगे। तो यहाँ पर फीचर्स ऑफ फॉर्मल गार्डन, तो यहाँ पे लेवल होता है लैंड आपका, सिमेट्रिकल डिज़ाइन होती है, मतलब अगर आपने कोई भी चीज़ कोई प्लांट लगाया है तो दोनों साइड में आपको इक्वल डिस्टेंस रखनी पड़ेगी, वो आपकी सिमेट्रिकल कहलाती है। Hedge, edge and topiary are trimmed, तो यहाँ पे जो हेजिस, एजिस और टोपेरी लगाते हैं उसको हमको टाइम टू टाइम ट्रिम करना होता है। ये यहाँ पे फीचर होता है फॉर्मल गार्डन का। एग्जाम्पल्स की बात कर लेते हैं तो Mughal garden, French garden, Persian garden, ये एग्जाम्पल हो गए आपके फॉर्मल गार्डन के। तो ये सारे फीचर्स हो गए। अब बात कर लेते हैं दूसरा गार्डन, मतलब दूसरे टाइप का, इसको बोलते हैं हम इनफॉर्मल। आपके फॉर्मल और इनफॉर्मल गार्डन दोनों इंपॉर्टेंट हैं, इससे क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पे plan is force to fit the land, तो यहाँ पे जो प्लान बनाया जाता है वो इस टाइप से बनाया जाता है कि हमारी ओवरऑल एरिया कवर हो जाए। हमको ये फ़र्क नहीं पड़ता है कि हमको सिमेट्री रखनी है कि नहीं रखनी है, कहीं पे डिस्टेंस छोड़ना है कि नहीं छोड़ना है, हमको केवल और केवल पूरा एरिया फिट करना है, उसको कवर करना है, किससे, वेजिटेशन से, प्लांट से। तो ये इसका फीचर होता है। लैंड is not level, तो यहाँ पर आपको लैंड लेवल करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है इनफॉर्मल गार्डन में। सिमेट्री, असिमेट्री मतलब है कि सिमेट्री नहीं होती है, कहीं भी आपकी डिस्टेंस ज़्यादा होगी कहीं कम होगी, कोई भी यहाँ पर एक्यूरेसी नहीं रखते हैं हम इनफॉर्मल गार्डन बनाते वक्त। नॉन ज्योमेट्रिकल बेड्स और बॉर्डर, तो यहाँ पर जो बॉर्डर होते हैं, बेड होते हैं, वो भी ज्योमेट्री फॉलो नहीं करते हैं, ये फीचर होता है इनफॉर्मल गार्डन का। एग्जाम्पल की बात करेंगे तो Japanese garden, Chinese garden etcetera, तो ये आपके एग्जाम्पल हो गए इनफॉर्मल गार्डन के। तो यहाँ पे हमको इस क्वेश्चन से इतना कुछ सीखने को मिला जो कि हमारा फॉर्मल और इनफॉर्मल गार्डन के रिगार्डिंग था। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रिसेंथेमम is propagated by, तो यहाँ पे क्रिसेंथेमम की बात हो रही है कि प्रोपेगेट किया जाता है किसके द्वारा। बहुत सिंपल आंसर है, टर्मिनल कटिंग। अब इसके बारे में थोड़ा सा हम डिटेल में जान लेते हैं। तो chrysanthemum is also propagated by root sucker, तो यहाँ पर आपके ऑप्शन में रूट सकर भी दिया होता है तो आपके दोनों आंसर होंगे terminal cutting and root sucker both. अगर ऑप्शन में केवल रूट सकर दिया तो वो भी आपका आंसर सही होगा, ठीक है। अगर फ्यूचर में कभी आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है तो दोनों आंसर आपके सही कहलाएंगे। अब बात कर लेते हैं the best temperature for growing. अगर हम क्रिसेंथेमम की बात करेंगे तो जो आपका दिन का टेम्परेचर होता है इसको ग्रो करने के लिए वो 20 से 28 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए और नाइट का 15 से 20 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे होना चाहिए। तो ईजिली आप क्रिसेंथेमम प्लांट को ग्रो कर पाएंगे। प्लांटिंग टाइम हमारी आती है जून जुलाई, तो जून जुलाई में हम इसको प्लांटिंग करते हैं। कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि क्रिसेंथेमम का प्लांटिंग टाइम क्या है, तो ये जून जुलाई में किया जाता है। अगर हम वैरायटी की बात करें, दो इंपॉर्टेंट वैरायटी है, यहाँ से भी क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। वैरायटी सी ओ वन जो कि येलो कलर के फ्लावर्स प्रोवाइड करती है और वैरायटी सी ओ टू जो पर्पल कलर के फ्लावर्स प्रोवाइड करती है। तो यहाँ पर हमने इतना कुछ जाना इस क्वेश्चन से कि क्रिसेंथेमम कैसे प्रोपोगेट करते हैं, उसका टेम्परेचर क्या होता है जो कि आइडियल टेम्परेचर कहलाता है उसके ग्रोइंग के लिए, उसके पीएच हमने यहाँ पे छोड़ दिया है। तो वेल ड्रेन्ड सॉइल मतलब well drained red loamy soil होनी चाहिए अगर आप अच्छे से इसकी ग्रोथ और प्रोडक्शन लेना चाहते हैं। और इसका जो पीएच रहता है इसके सॉइल के लिए वो सिक्स से लेके सेवन बेस्ट रहता है। तो जहाँ पे आपकी जो सॉइल है अगर उसका पीएच सिक्स से लेके सेवन है तो क्रिसेंथेमम की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी। यहाँ पे ये क्वेश्चन बन सकता है कि क्रिसेंथेमम की ग्रोथ किस सॉइल पीएच पे अच्छे से वर्क करती है, या बोल सकते हो कि प्रोडक्शन ज़्यादा होता है, तो आपका आंसर होगा सिक्स टू सेवन। तो यहाँ पर हमने इतने सारे क्वेश्चन यहाँ पे कवर किए इस क्वेश्चन से रिलेटेड। आगे बात कर लेते हैं एक और question, yellowing of lawn is due to. तो यहाँ पर बात हो रही है लॉन डेवलपमेंट की, तो ये भी हमने लॉन डेवलपमेंट वाले वीडियो में पूरा डिटेल में बताया है, आप उसको देख सकते हैं। पूरी प्लेलिस्ट की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां जाके आप वन बाय वन सारे वीडियो देख लेना, आपके सारे टॉपिक यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। इसका आंसर है वाटर लॉगिंग। तो वाटर लॉगिंग कंडीशन क्या होती है, जब आपकी सॉइल है फुली सेचुरेट हो जाती है, जब किसी सॉइल की सरफेस के ऊपर वाटर भरा रहता है तो वहाँ पे क्या होगा, सॉइल के जो पोर्स हैं वो आपके फुल हो जाएंगे, सॉइल आपकी सेचुरेट हो जाएगी, तो वहाँ पर ऑक्सीजन नहीं जा पाएगी रूट्स में, और जिसके कारण क्या होगा, due to lack of oxygen plant become yellow. तो यहाँ पे जो प्लांट की लीव्स हैं वो कैसी हो जाएंगी, येलो कलर की हो जाएंगी, और यही कारण है कि लॉन आपका येलो कलर का दिखता है, पीले कलर का दिखता है ड्यू टू वाटर लॉगिंग। इससे रिलेटेड कुछ जान लेते हैं। तो the soil should be expose to the sun for 15 to 20 days. तो यहाँ पे अगर आप लॉन लगाना चाह रहे हो तो सबसे पहले आपको सॉइल को 15 से 20 दिन के लिए सन के एक्सपोजर में रखना पड़ेगा, उसके बाद ही आप लॉन की ग्रास वहाँ पे लगा सकते हैं। लॉन के बारे में मैंने बहुत कुछ डिटेल में पढ़ाया हुआ है, वीडियो में जाके देख सकते हैं। आइडियल पीएच जो होता है सॉइल का लॉन के लिए, लॉन डेवलपमेंट के लिए, वो पाँच से लेके पाँच दशमलव छः होता है, ठीक है। Five to five point six is the best pH for lawn development. आगे बात करेंगे, अगर आपका जो लॉन डेवलपमेंट का सॉइल है वो थोड़ा सा एसिडिक है तो यहाँ पर 500 ग्राम पर मीटर स्क्वायर के अकॉर्डिंग यहाँ पे हम लाइम लगाएंगे, उसमें मतलब लाइम देंगे, चूना देंगे, तो वो आपका जो नेचर है वो ठीक हो जाएगा, एसिडिक नेचर। और अगर यहाँ पे एल्कलाइन नेचर है तो यहाँ पर जिप्सम हम सेम क्वांटिटी में देंगे, तो आपकी जो सॉइल है वो न्यूट्रल होने की कोशिश करेगी। और आपका 6.5 से 7.5 क्या होता है, एक बेस्ट पीएच माना जाता है प्लांट की ग्रोथ के लिए। लेकिन यहाँ पर हम ग्रासेस को ग्रो कर रहे हैं तो यहाँ पर पाँच से लेकर साढ़े पाँच का हमारा पीएच बेस्ट होता है।
लॉन डेवलपमेंट के लिए। अगर हम इसको सीड के अकॉर्डिंग बोएंगे, मतलब जो घास का सीड भी आता है, अगर हम उसके सीड रेट की बात करेंगे तो 15 से 30 किलोग्राम यहाँ पे लगाया जाता है वन हेक्टेयर में। तो एक हेक्टेयर में जो रेट होता है वो आपका 15 से 30 किलोग्राम होता है। यहाँ पे डिपेंड करता है आपकी वैरायटी क्या है, ठीक है। अगर आपका हाइब्रिड का है या नॉर्मल वैरायटी है तो उस पर आपका जो क्वांटिटी है वो कम ज़्यादा हो जाती है। तो इस क्वेश्चन से हमको इतना कुछ सीखने को मिला। तो यहाँ पर हमारे ये सारे फैक्ट क्लियर हो गए। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, हेल्पफुल लग रही है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और इस वीडियो को कम से कम एक व्हाट्सएप या एफबी ग्रुप में शेयर भी ज़रूर कर देना। आगे बात करेंगे what is the ideal pH for the growing of rose plant. ये भी क्वेश्चन आपका पिछले पेपर में आ चुका है। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर पूछा जा रहा है आइडियल पीएच क्या है रोज प्लांट के ग्रोइंग का। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा सिक्स टू सेवन पॉइंट फाइव। तो छः से लेके सात दशमलव पाँच is the best pH for growing rose plant, ठीक है। अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन हम जानेंगे। तो रोज प्लांट का यहाँ पर सिक्स से लेके सेवन भी होता है। अगर आपको ऑप्शन में सिक्स से सेवन दिखता है या फिर साढ़े छः से साढ़े सात दिखता है तो वो दोनों आपके आंसर सही होंगे, थोड़ा भी कंफ्यूज आपको नहीं होना है। अगर हम बात करेंगे कार्नेशन फ्लावर की तो यहाँ पर 5.5 से 6.6 पीएच, 6.5 पीएच बेस्ट रहता है ग्रोइंग के लिए। अगर हम बात करें क्रोसेंद्रा की तो यहाँ पर 6 से लेके 7.5 pH is the best for growing Crossandra. अगर हम बात करेंगे क्रिसेंथेमम की तो यहाँ पर 6 से 7 पीएच बेस्ट होता है ग्रोइंग के लिए। और अगर हम बात करेंगे मैरीगोल्ड गेंदा के लिए तो यहाँ पर 7 से लेके साढ़े सात पीएच बेस्ट होता है। तो यहाँ पर हमने फाइव टू सिक्स फ्लावर्स के पीएच रेट जान लिए कि सॉइल का पीएच कौन सा बेस्ट रहता है इन फ्लावर्स के लिए। तो यहाँ से हमारे इतने सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो गए जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। आगे बात करेंगे art of training plants into shapes of statue, birds और एनिमल्स नोन एज। तो ये भी हमने टोपेरी वाले वीडियो में कराया हुआ है, सारा डेटा आपको हमारे वीडियोस में मिल जाएगा जो इस बार हमने डाले हुए हैं, जो कि प्लेलिस्ट में जाके आप देख पाएंगे। तो इसका आंसर है टोपेरी। और टोपेरी मैं आपको बता चुका हूँ कि इसमें हम क्या करते हैं, प्लांट को ट्रेंड करते हैं एक नई शेप में, चाहे वो स्टैचू की शेप हो, किसी बर्ड की शेप हो या किसी एनिमल की शेप हो, कैसी भी शेप हो, अगर हमने किसी शेप में उस प्लांट को कन्वर्ट किया है तो वो आपका क्या कहलाएगा, टोपेरी। अब थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। The art of practice of clipping shrubs और ट्रीज इनटू ऑर्नामेंटल शेप। तो हम क्या करते हैं, एक सजावटी नुमा कोई भी एक आपका आर्ट होती है उसमें हम उसको कन्वर्ट कर देते हैं, ट्रिमिंग करके, कटिंग करके, लीव्स को, कैनोपी को कट करके, तो एक अच्छा देखने में थोड़ा अपीयरेंस उसकी अच्छी हो जाती है और देखने में अट्रैक्टिव लगता है। उसी को हम क्या बोलते हैं, टोपियरी बोलते हैं। जैसे हमारा एनिमल्स, बर्ड्स और आर्चिस की तरह हम उसको बना देते हैं।
अगर आपको हिली एरिया में प्लांटिंग करनी है, टोपियरी बनाना है, तो आप क्या लगाओगे वहाँ पे? वहाँ पे आप लगाओगे कपरेसस मैक्रोकार्पा और पाइनस पेटुला, ठीक है, ये आपका हिल एरिया के लिए है। और अगर आप प्लेन एरिया में लगा रहे हो तो आपका वोगनविला स्पीसीज और आपका कैसोरीना स्पीसीज लगा सकते हैं, जो कि प्लेन एरिया में काफ़ी ग्रोथ करता है। तो यहाँ से हमने टोपियरी से रिलेटेड इतना कुछ जाना जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डिटेल में पढ़ने के लिए आप हमारे वीडियोस पे जा सकते हैं, वहाँ पर आपको डिटेल में टोपियरी के बारे में बताया गया है। आगे बात करेंगे the book entitled Beautiful Garden is written by. तो यहाँ पर बात हो रही है कि ब्यूटीफुल गार्डन बुक को किस राइटर ने लिखा है, तो आंसर आपका है एम एस रंधावा। तो ये भी क्वेश्चन हमने उस वीडियो में कवर किया है जो कि आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। इसकी अगर हम बात करेंगे तो ये जो बुक थी वो तो एम एस रंधावा ने लिखी है, उससे रिलेटेड और भी कुछ बुक्स हैं जो एग्जाम्स में आ सकती हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। जैसे बात करेंगे ब्यूटीफुल क्लिम्बर्स इन इंडिया किसने लिखी है? डॉक्टर बी पी पाल ने लिखी है। दूसरी बुक है आपकी एडवांसेस इन हॉर्टिकल्चर, ये आपकी के एल चड्डा ने लिखी है। और एक बुक आपकी है वेजिटेबल क्रॉप्स इन इंडिया या फिर वेजिटेबल क्रॉप्स ऑफ इंडिया, ये आपकी के एस यावलकर ने लिखी है। तो ये भी आपको डिटेल हमारे वीडियोस में मिल जाएंगे। तो सारा कुछ हमने करा दिया है, वीडियोस में अवेलेबल है, आप जाके देख सकते हैं डिटेल में। तो ऐसे क्वेश्चन है जो कि आपको इजी टाइप के क्वेश्चन लग रहे हैं और जो हमारे वीडियो से आए थे, और आगे भी उम्मीद है कि हमारे वीडियो से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे इस एग्जाम में 2020 के में। आगे बात कर लेते हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके पेपर में आया था, in bonsai which type of container is good for cascade type. तो यहाँ पे बात हो रही है कैस्केड टाइप बोनसाई में सबसे अच्छा जो कंटेनर है वो कौन सा है। तो कंटेनर आपके रेक्टेंगुलर टाइप हो सकते हैं, स्क्वायर टाइप हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे होता है आपका स्क्वायर टाइप, क्योंकि आपका जो कैस्केड टाइप आपका बॉन्साई होता है वो क्या करता है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में ग्रोथ करता है। इसलिए हम क्या करते हैं, उसकी चारों जो हमारी साइड होती हैं वो बराबर होती हैं, तो वो किसी भी डायरेक्शन में, चाहे वो लेफ्ट हो राइट हो, किसी भी डायरेक्शन में ईजिली वो डाउनवर्ड मूव करेगा, तो उसको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी ग्रोथ करने में। इसलिए हम वहाँ पे स्क्वायर टाइप का कंटेनर यूज़ करते हैं। अब इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट जान लेते हैं। तो bonsai is a Japanese art from using cultivation technique to produce small tree that mimic the shape and scale of full size tree. तो यहाँ पे क्या होता है, बॉन्साई क्या होता है, एक बड़े ट्री का मिमिक होता है। मिमिक मतलब क्या होता है, मिमिक्री मतलब सेम एज बड़ा ट्री होता है उसी के जैसा होगा, बस उसकी जो ज्योमेट्री होगी, उसका जो साइज होगा वो कम हो जाएगा, बाकी जो अपीयरेंस है उसकी, या बोल सकते हो जो जैसा दिखता है उसी टाइप का आपको बॉन्साई भी दिखता है, लेकिन साइज उसका कम हो जाता है। आगे बात करेंगे the optimum size of bonsai may be thirty to sixty centimetre, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जो ऑप्टिमम साइज होते हैं बॉन्साई के वो 30 से 60 सेंटीमीटर के लगभग होते हैं, ठीक है। अगर क्वेश्चन आता है तो यहाँ पर आप 30 से 60 करके आएंगे। और सीजन जो होते हैं बॉन्साई लगाने के लिए वो आपका जुलाई से अगस्त का काफ़ी अच्छा होता है और फरवरी मार्च का होता है, ठीक है। तो ये आपके दोनों मौसम हैं जहाँ पे आप बॉन्साई तैयार कर सकते हैं अपने होम में, अपने गार्डन में।
टाइप्स की बात कर लेते हैं तो बहुत सारे टाइप के आपके बॉन्साई होते हैं, जैसे आपका formal upright, informal upright, broom, wind blown, raft, slanting, cascade, semi cascade और मल्टीपल ट्रंक। तो ये सारे आपके बॉन्साई के टाइप हैं जो इजीली आपको हमारे वीडियो से मिल जाएगा। जो हमने बॉन्साई के लिए अलग से वीडियो बनाया हुआ है तो उस पर हमने बॉन्साई के बारे में, उसके टाइप्स के बारे में डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, तो वहाँ जाके आप देख पाएंगे। आगे बात करेंगे एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में आया था, which of the country is the largest exporter of cut flower in the world. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि कट फ्लावर का लार्जेस्ट एक्सपोर्ट करने वाला कौन सा कंट्री है, तो आपका एक ही आंसर होगा नेदरलैंड। आप हमेशा से पढ़ते आ रहे हो क्योंकि वहाँ का जो टारगेट है अभी तक किसी ने बीट नहीं किया है, तो नेदरलैंड ऐसा कंट्री है जो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है लार्जेस्ट अमाउंट में कट फ्लावर्स को। अब बात कर ले थोड़ा सा रिलेटेड, तो top three flowers bouquet export. तो यहाँ पे हम अगर बात करेंगे top three flowers bouquet export की, तो नेदरलैंड फर्स्ट नंबर पे है, सेकंड नंबर पे कोलंबिया और थर्ड नंबर पे इक्वाडोर। ठीक है, ये तीन आपके top three flower bouquet exporter हैं। और Netherland is the largest flower producing country in the world with about 68% contribution of the annual flower production. तो एनुअल फ्लावर प्रोडक्शन में लगभग 68% जो प्रोडक्शन होता है वो केवल और केवल नेदरलैंड का होता है अकॉर्डिंग टू 2019 ईयर। तो 2019 के अनुसार लगभग अड़सठ परसेंट जो कंट्रीब्यूशन करता है वो नेदरलैंड करता है एनुअल फ्लावर प्रोडक्शन में। तो यहाँ से हमने इतनी सारी चीज़ें जानी फ्लावर से रिलेटेड और आपके नेदरलैंड से रिलेटेड। आगे चलते हैं एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था, running water in the form of water lantern and fountain in the main feature. तो यहाँ पे वाटर लैंटर्न क्या होता है, एक पानी में लालटेन जला के हम उसको फ्लोट कराते हैं, उसको हम वाटर लैंटर्न बोलते हैं। और फाउंटेन मतलब होता है झरना। तो यहाँ पे बात हो रही है कि ये फीचर जो कि रनिंग वाटर होता है इनके फॉर्म में वो किस गार्डन में देखने को मिलेगा। तो नॉर्मल है मुगल गार्डन में आप देख सकते हैं, आपका जो ताजमहल पे जो सामने लगा हुआ है वो भी आपका मुगल गार्डन है, आपका राष्ट्रपति भवन के सामने है जो वो भी आपका मुगल गार्डन है। तो यहाँ पे क्या है, ये फॉर्मल गार्डन है, सारे प्लान उसमें फॉलो होते हैं। इसका जो प्लानिंग है वो पहले पेपर पे की जाती है, उसके बाद उसको एग्जीक्यूट किया जाता है फील्ड में, उसमें सिमेट्री फॉलो की जाती है, ज्योमेट्री फॉलो की जाती है, हेज एज की यहाँ पे ट्रिमिंग की जाती है, ट्यूपेरी की ट्रिमिंग की जाती है। तो यही फीचर्स होते हैं आपके मुगल गार्डन के। यहाँ पर जो वाटर का बोल सकते हो, जो रनिंग वाटर होता है वो भी आपका झरने वहाँ देखने को आपको मिल जाता है। इससे कुछ रिलेटेड जान लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया था फॉर्मल गार्डन के कुछ एग्जांपल, जैसे मुगल गार्डन, फ्रेंच गार्डन और पर्शियन गार्डन जिसको हम इस्लामिक गार्डन भी बोलते हैं। और इनफॉर्मल गार्डन के एग्जांपल्स की बात करेंगे तो जापानीज गार्डन, चाइनीज गार्डन और इंग्लिश गार्डन। ये मैं आपको इतना रिपीट करा दूंगा कि आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा कि फॉर्मल गार्डन के एग्जाम्पल्स कौन से होते हैं और इनफॉर्मल गार्डन के एग्जाम्पल्स कौन से होते हैं। तो यहाँ से हमने इतना कुछ जाना इस क्वेश्चन से। आगे बात कर लेते हैं एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, To which family does सफ़ेद मुसली बिलोंग? तो यहाँ पे बात हो रही है सफ़ेद मुसली किस फैमिली से बिलोंग करती है। आपका आंसर है लिलियसी। अब बात कर लेते हैं इससे इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चंस के बारे में। जैसे एक क्वेश्चन बनेगा आपका कि इसका बॉटनिकल नेम क्या है, तो आपका जो बॉटनिकल नेम होगा वो क्या होगा आपका क्लोरोफाइटम बोरीविलियानम, ठीक है। Chlorophytum borivilianum is the botanical name of सफ़ेद मुसली और ये बिलोंग करती है फैमिली लिलियसी से और it is also known as second shilajit. इसको सेकंड शिलाजीत के नाम से जानते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये एग्जाम्स में आया हुआ क्वेश्चन है, इसलिए आपको याद रखना है। सफ़ेद musli is also known as second shilajit. आगे बात करेंगे, it can grow up to maximum height of 1.5 feet. तो इसकी जो मैक्सिमम हाइट होती है ग्रो करने की वो लगभग डेढ़ फीट तक होती है, इतना आपको याद रखना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे चलते हैं और इंपॉर्टेंट सेशन में कंटिन्यू करते हैं क्वेश्चन। उससे पहले अगर आपने वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो को शेयर भी कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, area of garden devoted exclusively to shrubs is known as. तो यहाँ पे बात हो रही है कि कोई गार्डन है उसमें अगर दो श्रब्स लगी हुई हैं एक्सक्लूसिवली तो वो क्या कहलाएगा। हम आपको ये भी पढ़ा चुके हैं, आप हमारे वीडियो में जाएंगे तो वहाँ पर हमने श्रब्स के बारे में, श्रबेरी के बारे में, हेजिस, एजिस, टोपेरी सब के बारे में डिटेल में बताया हुआ है। आप प्लेलिस्ट में जाके डिटेल में उस वीडियो को देख सकते हैं। तो इसका आंसर आपका है श्रबेरी। अब हमने क्या पढ़ाया था, तो growing of shrubs in a group is known as shrubbery. तो यहाँ पे बात हो रही है कि अगर हम श्रब्स को ग्रुप में ग्रो करते हैं, मतलब टू या मोर देन टू प्लांट्स में हम ग्रो करेंगे तो यहाँ पर आपका क्या कहलाएगा, श्रबेरी कहलाएगा। यहाँ पर दो टाइप की श्रबेरी होती है, एक प्योर श्रबेरी और एक आपका मिक्स्ड श्रबेरी। तो यहाँ पे shrubs for showy and attractive flower. तो यहाँ पे जो आपकी प्योर श्रबेरी होती है उसमें केवल सिंगल स्पीसीज हम यूज़ करते हैं श्रब की, लेकिन जो आपकी मिक्स्ड श्रबेरी होती है वहाँ पर हम मल्टीपल स्पीसीज यूज़ करते हैं श्रब्स की, ठीक है। यहाँ पे इतना आपको पता होना चाहिए। अब एग्जाम्पल्स की बात कर लेते हैं तो केवल दिखावटी पर्पज़ के लिए जिसमें अट्रैक्टिव फ्लावर होते हैं उनके लिए जो आपकी वैरायटी है वो कौन सी है, आपकी हिबिस्कस हो गई, मुसांडा हो गई, नाइट क्वीन हो गई। ये आपके ऐसे प्लांट हैं जो हम एज ए यहाँ पे श्रबेरी यूज़ करते हैं। और यहाँ पर अगर हम बात करेंगे फ्रेगरेंस के लिए, मतलब महक के लिए, सुगंध के लिए, तो यहाँ पे जैस्मीन और आपका पेवल मली एसेट्रा ये आपके कैसे प्लांट हैं जो फ्रेगरेंस के लिए यूज़ होते हैं एज ए श्रब्स। और यहाँ पे आपका श्रब फॉर फॉलिएज, मतलब कैनोपी के लिए, लीव्स के लिए, हरा भरा दिखने के लिए जो हम श्रब्स यूज़ करते हैं वो आपका क्या है, क्रोटन्स। तो यहाँ पर हमने इतना सारा डिस्कस किया इस क्वेश्चन से रिलेटेड। हमने ये भी जाना कि यहाँ पर अगर मोर देन टू श्रब्स आपस में लगी होंगी किसी प्लांट, किसी प्लॉट में या किसी गार्डन में, तो आपका श्रबेरी कहलाएगा। उसके टाइप्स जाने। उसके बाद हमने ये भी जाना कि उनके examples according to fragrance, according to foliage और अकॉर्डिंग टू अट्रैक्टिव फ्लावर्स और शोइनेस। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है Central Institute of Medicinal and Aromatic Plant is located at. तो ये भी क्वेश्चन हमने कराया है, आप क्विज में जाके देख सकते हैं। बाकी हमने अलग से भी ये क्वेश्चन आपकी एसओ प्लेलिस्ट में करा दिया है, जिसमें हमने सभी हॉर्टिकल्चर रिलेटेड इंस्टीट्यूट कब स्थापित हुए और कहाँ पर स्थित हैं, सबके बारे में हमने डिटेल में जाना था। इसका आंसर आपका है लखनऊ में। अब थोड़ा सा हम डिटेल में जानेंगे इससे रिलेटेड और कौन सा क्वेश्चन बन सकते हैं। एक क्वेश्चन बन सकता है National Research Centre for Orchid is located. तो यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए कि National Research Centre for Orchid कहाँ पर है, तो आपका होगा सिक्किम में। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है Indian Institute of Horticulture Research कहाँ पर है, तो बेंगलोर कर्नाटका में। अगर आपसे पूछा जाए Central Institute of Sub Tropical Horticulture कहाँ पर है, तो आपका लखनऊ उत्तर प्रदेश में। तो यहाँ पर हमने चार क्वेश्चन कवर कर लिए। पहला तो हम ये कर ही चुके हैं, बाकी सेकंड, थर्ड और फोर्थ। तो यहाँ पर आपको सारा कुछ पता चल गया कि कौन सा रिसर्च सेंटर, कौन सा इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है। आगे चलते हैं, Informal edging is made from. तो यहाँ पे बात हो रही है इनफॉर्मल एजिंग की। तो हमने पहले आपको याद करना होगा एजेस और हेजेस क्या होते हैं। तो यहाँ पर आपका जो आंसर है वो प्लांट है। पहले आप समझ लेते हैं एजेस क्या होता है। तो these are perennial plant used as a short border for a lawn और डिवाइडिंग बेड्स फ्रॉम रोड, वॉक और पाथ। तो यहाँ पे क्या होता है, ये पेरेनियल प्लांट होते हैं जो शॉर्ट बॉर्डर बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं किसी भी लॉन में, और या फिर हम बोल सकते हैं कि उसको हम क्या करते हैं, छोटे छोटे पाथ में, छोटे छोटे वॉक में डिवाइड कर देते हैं। वही आपका क्या कहलाता है, एजिंग कहलाता है। नॉर्मली आप बॉर्डर से समझ लीजिए, गार्डन का जो बॉर्डर है जो प्लांट से बनाया जा रहा है वही आपका क्या कहलाता है, एजिस। तो यहाँ पर इनफॉर्मल एजिंग कैसे बनाया जाता है, प्लांट की हेल्प से। तो यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली है, कंक्रीट, टाइल्स और स्टोन्स भी आपके ऑप्शन में दिए हुए हैं। तो आप सोचिए अगर हम इनफॉर्मल बना रहे हैं तो उसको कभी भी चेंज कर सकते हैं। इनफॉर्मल तो एक तरह से टेम्परेरी होता है, लेकिन अगर हमने कंक्रीट से, टाइल्स या फिर स्टोन से अगर हमने एजिंग कर दी तो वो तो परमानेंट हो जाएगा, और परमानेंट चीज़ तो फॉर्मल गार्डन में हमको देखने को मिलती है, इसलिए यहाँ पर प्लांट आपका सही हो जाएगा। अगर इनफॉर्मल गार्डन बना रहे हैं तो plant is the right answer for making informal edging. आगे बात कर लेते हैं, Which medicinal plant is known as second shilajit. जो मैं आपको बता रहा था ये क्वेश्चन एग्जाम्स में आया है और आगे भी आ सकता है। ये क्वेश्चन भी हमने अपने वीडियोस में कराया है शिलाजीत के बारे में और सफ़ेद मुसली के बारे में काफ़ी डिस्कशन हमने इस वीडियोस में किया है, तो उसको जाके आप देख सकते हैं। इसका आंसर है सफ़ेद मुसली। तो सफ़ेद मुसली को ही हम सेकेंड शिलाजीत बोलते हैं और ये क्या है आपका मेडिसिनल प्लांट है, मतलब औषधीय पौधा है। इस प्लांट की हेल्प से हम औषधि बनाते हैं, जो कि आपने पढ़ा होगा, आयुर्वेद में आपने पढ़ा होगा। सफ़ेद मुसली का यूज़ पावर इन्हेंस करने के लिए यूज़ किया जाता है। यहाँ पर थोड़ा सा जान लेते हैं, तो मैं आपको बता चुका हूँ सफ़ेद मुसली का जो बॉटनिकल नेम है वो क्या है, क्लोरोफाइटम बोरीविलियनम, और आपका जो फैमिली है वो आपकी लिलिएसी है। इसको सेकंड शिलाजीत बोलते हैं, जो क्वेश्चन है ही। और इसकी जो हाइट होती है मैक्सिमम कितनी होती है, 1.5 फीट। आगे बात कर लेते हैं एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, The height of mem bonsai should be, तो यहाँ पर मेम बॉन्जाई पे भी हमने ये क्वेश्चन कराया है और स्पेशल वीडियो बॉन्जाई पे जो बनाई है उसमें हमने जाना है कि मेम बॉन्जाई होता क्या है, मेम बॉन्जाई की हाइट कितनी होती है और इसको किस नाम से जानते हैं। तो यहाँ भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो इसकी जो हाइट होती है वो 5 टू 15 सेंटीमीटर होती है, जो एक स्टैंडर्ड हाइट मानी जाती है मेम बॉन्जाई के लिए। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन जान लेते हैं क्या क्या बन सकते हैं। Mem bonsai is also known as palm bonsai, तो इसको पाम बॉन्जाई बोलते हैं। पाम मतलब हथेली, तो इतना हथेली के बड़ा उतना होता है और उसी में आपका ये बॉन्जाई बन जाता है, तो इसलिए इसको पाम बॉन्जाई के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन आ सकता है कि पाम बॉन्जाई किसको बोलते हैं या फिर मेम बॉन्जाई को और किस नाम से जानते हैं, तो पाम बॉन्जाई। बॉन्जाई की नॉर्मली ग्रो करने की जो हाइट होती है वो फोर टू एट इंचेस होती है, लेकिन यहाँ पर मेम बॉन्जाई थोड़ा उसका हाइट कम होती है, मतलब पाँच से लेके पंद्रह सेंटीमीटर तक होती है। आगे बात करेंगे तो एक जैपनीज़ आर्ट है, मैं आपको बता चुका हूँ, जो कि प्लांट का मिमिक होता है, मतलब प्लांट के जैसा ही दिखता है लेकिन साइज में कम होता है। ये उसकी हम क्या बोलते हैं, उसी को हम बॉन्जाई बोलते हैं, जो कि जैपनीज़ आर्ट है। आगे बात करेंगे तो optimum size 30 to 60 centimetre, season of bonsai आपको बता चुका हूँ और टाइप्स भी मैं आपको सारा बता चुका हूँ, जिसमें कैस्केड हो गया, सेमी कैस्केड हो गया, मल्टीपल ट्रंक हो गया, जो कि डिटेल में हमने अपनी वीडियो में डिस्कस किया हुआ है, तो वहाँ जाके आप देखेंगे तो आपका टॉपिक क्लियर हो जाएगा वहाँ पर। आगे बात करेंगे bougainvillea belongs to which family, तो यहाँ पे जो आपका बोगनविलिया प्लांट है वो किस फैमिली से बिलोंग करता है, ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है। तो यहाँ पर जो आपका होगा, जो आपका आंसर होगा वो आपका होगा नाइक्टाजेनेसी। तो यहाँ पे जो नाइक्टाजेनेसी आपका क्या है, फैमिली है बोगनविलिया प्लांट की। तो जान लेते हैं इससे रिलेटेड। तो bougainvillea is a genus of thorny, thorny means होता है कांटेदार, ठीक है, जो कांटेदार प्लांट होता है उसको थॉर्नी प्लांट बोलते हैं। तो bougainvillea is a genus of thorny ornamental vines, bushes और ट्री। तो ये आपका क्या होता है, कांटेदार बुशेज या ट्री होता है। फैमिली इसकी हम आपको बता चुके हैं। In warm climate bougainvillea plant can be grow as a vine और ग्राउंड कवर। तो यहाँ पर वार्म क्लाइमेट में, क्लाइमेट में अच्छे से ग्रो करता है bougainvillea plant as a vine और ग्राउंड कवर के रूप में। तो यहाँ से हमने इतना कुछ जाना इस क्वेश्चन से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन वैरायटी है Mrinalini has been developed by I A R I. तो यहाँ पे जो आपकी रोज वैरायटी है मृणालिनी डेवलप की गई थी आई ए आर आई के द्वारा। अब जान लेते हैं इससे रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है। तो मृणालिनी जो कि आई ए आर आई ने 1974 में डेवलप की थी और उसके साथ एक सुगंधा, ये दोनों आपकी रोज़ की वैरायटी हैं जो आई ए आर आई ने डेवलप की थी, और सुगंधा जो डेवलप की थी वो की थी आपकी 1964 में। अब इससे अगर हम आगे जान लेते हैं तो यहाँ पर एक चीज़ आपको जाननी है कि यहाँ पे जो आपका ये वैरायटी है producing about 60 blooms in a season from December to April. तो दिसंबर से लेके अप्रैल तक 60 ब्लूम्स करती है ये एक सीजन में। और यहाँ पर और भी आपकी कुछ वैरायटी हैं, पूसा शताब्दी, पूसा कोमल, पूसा अरुण, पूसा मोहित एंड पूसा अजय। ये भी आपकी रोज़ वैरायटी हैं जो कि आई ए आर आई ने डेवलप की हैं। इतना आपको पता होना चाहिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड। आगे बात करेंगे top dressing of lawn is done in the month of. तो यहाँ पे बात हो रही है, यहाँ पे ये लोन नहीं है, लोन है एल ए डब्ल्यू एन। तो यहाँ पे बात हो रही है top dressing of lawn is done in the month of, तो वो आपका है आपका फरवरी। तो फरवरी मार्च आपका ऐसा मंथ होता है जो आपका समर का स्टार्टिंग होता है और वहाँ पे सबसे अच्छा टाइम होता है लॉन की टॉप ड्रेसिंग करने का। अब क्वेश्चन आता है टॉप ड्रेसिंग होता क्या है। तो टॉप ड्रेसिंग होता है, top dressing can be use to smooth the surface of lawn. तो लॉन की सरफेस को स्मूथ करने के लिए टॉप ड्रेसिंग ऑपरेशन करते हैं, जिसमें हम क्या करते हैं, सैंड और प्रिपेयर्ड सॉइल मिक्स अप्लाई करते हैं लॉन की सरफेस पे, जिसमें एक थिन लेयर होती है लगभग वन बाई फोर इंचज़ की, जो कि होता है आपका six point three five M M या फिर उससे कम। तो एक इंच में आपका कितना होता है, ढाई सेंटीमीटर, मतलब पच्चीस एम एम। तो यहाँ पे बात हो रही है एक इंच का चौथा हिस्सा, मतलब लगभग छः दशमलव तीन पाँच एम एम की लेयर हम चढ़ाते हैं लॉन की सरफेस पे, जो आपकी सैंड की हो सकती है, कंपोस्ट की हो सकती है या फिर सॉइल मिक्सचर हो सकता है। उसी को हम क्या बोलते हैं, टॉप ड्रेसिंग। तो यहाँ से हमने इतने क्वेश्चन कंप्लीट किए। आगे चलते हैं एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ब्लेजिंग स्टार और golden star belong to which family. तो ब्लेजिंग स्टार और गोल्डन स्टार आपका एक ही है, जो कि आपका एक प्लांट है, फ्लावरिंग प्लांट है, वो किस फैमिली से बिलोंग करता है। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा लोजेसी। अब बात कर लेते हैं इससे रिलेटेड क्या क्वेश्चन बन सकता है। It is a family of sunflower. तो ये आपकी सनफ्लावर की फैमिली है, ब्लेजिंग स्टार और गोल्डन स्टार। इसका जो ओरिजिन हुआ था वो कैलिफोर्निया यूएसए में हुआ था। इसकी जो हाइट होती है 45 सेंटीमीटर से 60 सेंटीमीटर की होती है। A well drained soil and a sunny situation is good for cultivation. तो यहाँ पे अगर सॉइल आपकी वेल ड्रेन्ड है और आपका सनी सिचुएशन है, मतलब सूरज की रोशनी अच्छे से आती है, तो ये बहुत अच्छा बोला जाता है, अच्छा कंडीशन माना जाता है इस सनफ्लावर के लिए, क्योंकि सनफ्लावर को सन की रोशनी की ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। Seeds are sown in October in plain and April in hills. अगर आपका प्लेन प्लेन एरिया है तो आपका अक्टूबर में सोइंग होगी सीड की, अगर आपका हिल एरिया है तो अप्रैल में सोइंग की जाएगी सीड की, जो कि आपके सनफ्लावर की सीड की बात हो रही है। तो यहाँ पर आपको इतना जान, जानने को मिला, ब्लेजिंग स्टार और गोल्डन स्टार क्या है, आपकी वैरायटी है, या बोल सकते हो सनफ्लावर की वैरायटी है जो लोजेजी फैमिली से बिलोंग करती हैं, जिसकी ओरिजिन यूएसए में हुई। हाइट इसकी 45 से 60 सेंटीमीटर होती है और सॉइल कंडीशन अगर वेल ड्रेन्ड है तो अच्छी होती है, और वहाँ पर सनी सिचुएशन होनी चाहिए, मतलब वहाँ पर सन की रोशनी कंटिन्यू आनी चाहिए, तो वो जगह आपके इन सनफ्लावर के वैरायटी को करने के लिए काफ़ी अच्छी होती है। आगे बात कर लेते हैं, wild garden was expounded by William Robinson in. यहाँ पर बात हो रही है कि वाइल्ड गार्डन की जो थ्योरी थी वो एक्सपाउंड की गई थी विलियम रॉबिन्सन द्वारा किस सेंचुरी में, तो वो की गई थी नाइनटीन सेंचुरी में। अब जान लेते हैं कि नाइनटीन सेंचुरी कैसे हुआ। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, this is a comparatively a recent style of gardening. तो ये क्या हमारी एक रिसेंट स्टाइल थी गार्डनिंग की, और इसमें एक रिवॉल्यूशनरी कंसेप्ट दिया वाइल्ड गार्डन के नाम से, जो किसने दिया था, विलियम रॉबिन्सन ने, जो लास्ट डिकेड ऑफ नाइनटीन सेंचुरी के लास्ट डिकेड में हुआ था। वाइल्ड गार्डन का जो थ्योरी आया था लगभग 1870 में आया था। अब आप लगा सकते हो 1870 मीन्स नाइनटीन सेंचुरी, क्योंकि 1870 चल रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे, 19वीं सेंचुरी बोलते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा nineteen century. Robinson began a working gardener in Ireland. तो उन्होंने आयरलैंड से अपना काम करना स्टार्ट किया एज ए गार्डनर, और इनका जन्म हुआ था 5 जुलाई 1838 में और इनकी मृत्यु हो गई थी मई 17 1935 में। तो यहाँ पर इतना पता चल गया कि इन्होंने 19वीं सदी में या 19वीं सेंचुरी में वाइल्ड गार्डन थ्योरी को एक्सपाउंड किया था। आगे बात करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा उसके बारे में लिखा हुआ है वाइल्ड गार्डन के बारे में, तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पर हमने इतना कुछ जाना वाइल्ड गार्डन से रिलेटेड और विलियम रॉबिन्सन से रिलेटेड। आगे बात करेंगे the ideal range of temperature for indoor plant is about. तो इंडोर प्लांट जो होते हैं, जो हाउस के अंदर लगाए जाते हैं, उनके लिए आइडियल टेम्परेचर रेंज कितना होता है, तो 15 टू 21 डिग्री सेल्सियस। तो नॉर्मली जो इंडोर प्लांट होते हैं उसका लगभग रेंज यही होता है, 15 से 24, 15 से 25 डिग्री सेल्सियस के बीच में ही आपकी ग्रो करते हैं इंडोर प्लांट, या फिर उनको हम होम प्लांट भी बोलते हैं। कुछ रिलेटेड जान लेते हैं। तो यहाँ पर नॉर्मली लिखा हुआ है कि ऐसे प्लांट लगभग 15 से 24 डिग्री सेल्सियस के बीच ग्रो करते हैं। कुछ टेंडर प्लांट होते हैं जो आपके कोल्ड में, हाई कोल्ड में सर्वाइव नहीं कर सकते हैं, मतलब है कि वो 15 डिग्री सेल्सियस के आसपास ही सर्वाइव कर पाएंगे, उनको हम टेंडर प्लांट बोलते हैं। आपके हाफ हार्डली प्लांट होते हैं जो मोस्टली आपके इंडोर प्लांट होते हैं, उनको हाफ हार्डली प्लांट बोलते हैं, हाफ हार्डी प्लांट। इनकी जो ग्रो करने की जो टेम्परेचर होती है वो 10 से 13 डिग्री सेल्सियस होता है, उससे कम पे नहीं कर पाएंगे ग्रो। और एक आपको होते हैं हार्डी प्लांट, ये इतने सेंसिटिव नहीं होते हैं, ये कम टेम्परेचर पे भी ग्रो कर सकते हैं, लगभग 7 से 8 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे भी ग्रो कर जाएंगे, उनको हम हार्डी प्लांट बोलते हैं। तो यहाँ पर हमने तीनों जान लिए, tender plant, half hardy plant और आपका हार्डी प्लांट। और ये भी जान लिया इंडोर प्लांट के लिए आइडियल रेंज ऑफ टेम्परेचर कितना होता है, तो 15 से 21 degree Celsius is the right answer. आगे चलते हैं एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
Which garden consist as genesis of gardening? तो यहाँ पे जेनेसिस मतलब होता है उत्पत्ति, तो यहाँ पर आपका आंसर होगा ईडन। तो garden of Eden is the right answer. Eden garden consist as a genesis of gardening. इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। Garden of Eden is the genesis of gardening. It is also known as paradise and the garden of Eden is the biblical garden of God. तो इसको हम गार्डन ऑफ गॉड ही बोलते हैं, जो कि आपका बुक ऑफ जेनेसिस में लिखा हुआ है। तो इतना आपको पता होना चाहिए, जो कि पिछले एग्जाम्स में आ चुका है। और ये आपका लास्ट क्वेश्चन है। उसके बाद हम आपके लिए एक प्यारा सा क्वेश्चन लेकर आए हैं, जिसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख के भेजना है और नेक्स्ट पार्ट में हम रिमेनिंग क्वेश्चन को भी कवर करेंगे। तो यहाँ पर क्वेश्चन है, which Indian state has highest area under floriculture. तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, जहाँ पर पूछा जाएगा हाईएस्ट एरिया या फिर पूछा जाएगा हाईएस्ट प्रोडक्टिविटी या फिर हाईएस्ट प्रोडक्शन। तो यहाँ पे ये आपको याद रखना है कि पूछा क्या जा रहा है। यहाँ पे बात हो रही है एरिया की, यहाँ पे प्रोडक्शन की बात नहीं हो रही है, प्रोडक्टिविटी की भी बात नहीं हो रही है, एक्सपोर्ट की बात नहीं हो रही है, लेकिन डेटा आपको याद रखना है और ये data time to time change होते रहते हैं। तो मैं कोशिश करूँगा कि आपको अपडेट डेटा प्रोवाइड कराऊँ नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट अपकमिंग वीडियोज़ में, ताकि आपको रीसेंट डेटा पता चल सके इनके रिगार्डिंग। तो यहाँ पे बात हो रही है केवल और केवल हाईएस्ट एरिया अंडर फ्लोरिकल्चर, तो आपका क्या है, कर्नाटका। कर्नाटका में सबसे ज़्यादा एरिया में फ्लोरिकल्चर देखने को मिलता है, मतलब फ्लावर्स की खेती होती है। जान लेते हैं इससे रिलेटेड कुछ। तो among state Karnataka is the leader in floriculture with about 29,700 hectare under floriculture cultivation. तो यहाँ पर लीड कर रहा है कर्नाटका और लगभग 29,700 हेक्टेयर में फ्लोरिकल्चर का कल्टीवेशन करता है। Other major flower growing state और कौन कौन से हैं, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश हो गए साउथ में, वेस्ट ईस्ट में आपका वेस्ट बंगाल हो गया और महाराष्ट्र आपका वेस्ट में हो गया और राजस्थान, दिल्ली, हरियाणा आपके नॉर्थ में हो गए। तो ये आपके ऐसे स्टेट हैं जो फ्लोरिकल्चर के कल्टीवेशन में एरिया वाइज काफ़ी रोल प्ले करते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा की बात हो रही है हाईएस्ट एरिया तो आपका होगा कर्नाटका। लेकिन ये डेटा चेंज होते रहते हैं, इसलिए आप रीसेंट डेटा पढ़ के जाना एग्जाम्स के पहले, और मैं कोशिश करूंगा आपको रीसेंट डेटा प्रोवाइड करा सकूं। अब आज का प्यारा सा क्वेश्चन जिसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख के भेजना है। तो क्वेश्चन है, which state is the largest producer of vegetables in India. तो यहाँ पे बात हो रही है भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा सब्जियों का प्रोडक्शन होता है। ठीक है, प्रोड्यूसर की बात हो रही है, मतलब प्रोडक्शन की बात हो रही है। तो आपको सही आंसर कमेंट करना है। आप गूगल कर सकते हैं, अगर आपको बिना गूगल के पता है तो आप बिना गूगल के आंसर दे सकते हैं, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता होगा। तो जल्दी से कमेंट करिए, मोबाइल उठाइए और अपना आंसर लिखिए।
तो ये था आज का इंपॉर्टेंट सेशन जो कि था DDA section officer horticulture के previous paper का solution जो कि पार्ट वन था। नेक्स्ट वीडियो में हम पार्ट टू और पार्ट थ्री लाएंगे जिसमें हम इस पेपर को पूरा कवर करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, कंटेंट पसंद आया होगा। अगर थोड़ा सा भी पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि सभी स्टूडेंट तक ये वीडियो पहुंच सके और उनको आइडिया मिल सके कि S O horticulture का जो क्वेश्चन पेपर है वो किस टाइप का है और कहाँ से उन्होंने क्वेश्चन बनाए हैं। तो आज के सेशन में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो डाउनलोड करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।